हलो एप्रिवन आज मैं शेयर करने जा रही हूँ टेम्टिंग और फ्लेवर्फुल लौकी के हलवे की रेसिपी लौकी हलवे के लिए मैंने यहाँ पर लिया है एक मेडियम साइज ग्रेटर लौकी, एक कप दूद, मिल्कमेड, चीनी या शकर, आप्शनल है, इलैची का बॉडर, काजू, पोस्त दाना इसके बाद इस क्रेटर लौकी को प्रेशर कुकर में एक कप दूद डालकर एक विसल लगवा लें और साथ में इलैची पॉडर भी मिला लें ताकि लौकी जो है वो हलकी सॉफ्ट हो जाए, नरम बढ़ जाए अब हम इस मिक्षन को कड़ाई में ट्रांसफर कर लेंगे और साथ में ही एड़ कर लेंगे मिल्कमेड, चीनी, पोस्त दाना और काजू का पॉडर यदि घर में मिल्कमेड ना हूँ तो आप एक दो दिन की इकठी करीवे बलाई या फिर खुआ भी डाल सकते हैं अब भी हम इसे पकाते रहेंगे और बीच बीच में हिलाते रहेंगे ताकि ये जल ना जाए अपने टेस्ट के हिसाब से आप इसमें ड्राइफ रूट सैट कर सकते हैं लॉक की हलबे को आप रिफरिजरेटर में तीन या चार दिन के लिए स्टोर भी कर सकते हैं घर में आए मेहमानों के लिए भी ये अती सुन्दर डिश हैं थैंक यू फर वाचिंग